हे दोस्तों, welcome to study IAS। और आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, यहाँ पे एक प्रपोजल दिया गया है कि जो Forest Conservation Act 1980 था उसमें कुछ अमेंडमेंट किए जाएंगे। तो ऐसे प्रपोजल दिए गए हैं, इसी के बारे में हम लोग अपनी आज की वीडियो में इन डिटेल पढ़ने वाले हैं। आखिर क्या है ये अमेंडमेंट और ये जो एक्ट था इसके अंदर क्या बातें डिफाइन करी गई थी, ये सारी बातें हम लोग अपनी आज की वीडियो में देखेंगे। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है उन सभी एस्पिरेंट्स के लिए जो कि UPSC IAS की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि ऐसे टॉपिक बहुत ज़्यादा चांसेस है कि पूछे जाएं आपसे, तो इसीलिए ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा कि आपको एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग हो सके और आप इसके बारे में जो इन्फॉर्मेशन है उसे समझ सकें। ओके, लेकिन उससे पहले आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है Unacademy की तरफ से। यहाँ पे जागृति अवस्थी जी जो कि Unacademy से तैयारी करती थी, उनकी एयर टू आई है। इसके साथ साथ यहाँ पे सात ऐसे रैंकर हैं जो कि टॉप ट्वेंटी में अपना नाम लिखा चुके हैं। टॉप फिफ्टी के अंदर पंद्रह रैंकर और वन सेवेंटी से ज़्यादा बच्चे हैं जिन्होंने इस एग्ज़ाम को क्रैक करा है। ओके दोस्तों, Unacademy यहाँ पे आपको अभी नए बैचेस दे रही है थर्टीन ऑफ अक्टूबर से, जो भी आपके अपकमिंग ईयर्स हैं उनके लिए। तो जो भी बच्चे UPSC CSE की तैयारी कर रहे हैं और उनके एग्जामिनेशन अभी आने वाले सालों में हैं, तो वो जाके अवेल कर सकते हैं। Unacademy आपको प्रोवाइड करवाती है टॉप एजुकेटर India के, बायलैंग्वेज में होते हैं, तो आपको यहाँ पे किसी भी तरीके की दिक्कत देखने को नहीं मिलेगी। सत्रह अक्टूबर को यहाँ पे UPSC CSE Combat होने वाला है, जिसके अंदर आपके पचास क्वेश्चन आएंगे, सिक्सटी मिनट का आपके पास टाइम रहेगा। स्कॉलरशिप होगी आपकी चार करोड़ रुपए की। तो जाइए और Enrol कीजिए इसको। यहाँ पे आप इनवाइट कोड जो है हमारा Study IAS उसे भी यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी सारे फीचर है जो कि आपको सिर्फ Unacademy प्रोवाइड करवा रहा है। यहाँ पे अगर आप लोग study IAS code use करते हैं तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट भी मिलेगा। ओके, दो तरीके के यहाँ पे सब्सक्रिप्शन है, जो भी आपकी मर्जी है वो आप ले सकते हैं। अब बढ़ते हैं अपनी वीडियो की तरफ और देखते हैं इस Forest Conservation Act 1980 के बारे में क्या है, किस तरीके से सारी बातें देखने को मिलती हैं। तो दोस्तों बता दूं मैं यहाँ पे आपको, जो हमारे Union Minister of Environment Forest and Climate Change हैं, उन्होंने यहाँ पे प्रपोज करा है कि वो अमेंडमेंट करवाएंगे Forest Conservation Act 1980 के अंदर, जिसके साथ साथ यहाँ पे जो आप कह सकते हैं ये जो चेंज होगा ये काफ़ी ज़्यादा सिग्निफिकेंट होने वाला है हमारे India के अंदर जो forest governance है उसके लिए। ओके, एम क्या है, क्यों आखिर ऐसा करा जा रहा है? तो देखिए मेन जो एम है वो ये है कि जो हमारे अभी के फॉरेस्ट लॉज हैं उन्हें थोड़ा सा लिबरलाइज किया जाए, जिसके तहत यहाँ पे फैसिलिटेट करवाया जाएगा कुछ प्राइवेट प्लांटेशन और आप कह सकते हैं हार्वेस्टिंग के लिए। इसके साथ साथ यहाँ पे एक्सप्लोरेशन होने वाला है और एक्सट्रैक्शन होगा ऑयल का भी। यहाँ पे मैं बता दूँ कि बताया जा रहा है कि फॉरेस्ट एरिया में ही आप कह सकते हैं काफ़ी सारे जो natural gas deep benth forest हैं जिनके पास आप कह सकते हैं ये चीज़ें अवेलेबल हैं, तो वहाँ पे कुछ ड्रिलिंग करी जाएगी, होल्स करे जाएंगे वो भी फॉरेस्ट के बाहर से, कि हम लोग ऐसे रिसोर्सेज को यूज़ कर सकें।
ओके दोस्तों, ये तो एम हो गया। अब आगे बात करते हैं कि आखिर India के तहत हम लोग फॉरेस्ट किन जगहों को कहते हैं, ऐसे कौन से एरियाज़ हैं जिन्हें फॉरेस्ट कहा जाता है। तो supreme court in Tamil Nadu Gondavaram Tirumalpad versus union of India and others 1996 के अंदर फॉरेस्ट को डिफाइन करा गया था। वहाँ पे कहा गया था कि हर एक एरिया जो कि आप कह सकते हैं फॉरेस्ट रिकॉर्ड करा गया है गवर्नमेंट के किसी भी रिकॉर्ड के अंदर, ओके, उसे हम फॉरेस्ट कहेंगे, irrespective of ownership, recognition and classification. अगर किसी भी गवर्नमेंट रिकॉर्ड के अंदर किसी एक एरिया को फॉरेस्ट घोषित करा गया है तो गवर्नमेंट उसे फॉरेस्ट मानेगी। ये बातें बताई हैं सुप्रीम कोर्ट जो कि आपके तमिलनाडु में है उसने, ओके, जो केस हुआ था उसके बाद। आगे बताता हूँ मैं कि आखिर ये जो गवर्नमेंट ने जो अमेंडमेंट की बात करी गई है इसकी नीड क्या है। सबसे पहले जो फॉरेस्ट है वो प्राइवेट लैंड पे हैं, उनसे काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हैं यहाँ पे फ़ायदा भी देखने को मिलेगा, क्योंकि हमें यहाँ पे अभी आइडेंटिफिकेशन करने की ज़रूरत है कि कौन से आप कह सकते हैं फॉरेस्ट जो हैं वो प्राइवेट लैंड पे हैं, क्योंकि आप मान सकते हैं ये काफ़ी ज़्यादा सब्जेक्टिव है और आप कह सकते हैं कई हद तक ये आप कह सकते हैं पता ही नहीं है लोगों को। इसके साथ साथ क्या होगा कि यहाँ पे काफ़ी सारे रिसेंटमेंट होंगे और आप कह सकते हैं जो भी प्राइवेट इंडिविजुअल ऑर्गेनाइजेशन के तहत जो रेजिस्टेंस दिए जाते हैं वहाँ पे भी इसके आप कह सकते हैं चीज़ें देखने को मिलेगी। इसके साथ साथ ये बता दूं मैं कि काफ़ी सारे ऐसे एरिया हैं जिन्हें फॉरेस्ट घोषित करा गया है, प्राइवेट एरिया जिन्हें फॉरेस्ट घोषित करा गया है। उससे क्या होता है यहाँ पे कि किसी एक इंडिविजुअल के जो उसकी खुद की लैंड है जो कि आप कह सकते हैं नॉन फॉरेस्ट्री एक्टिविटी के लिए है, उसको भी छीन लिया जाता है। ओके, एक और बात यहाँ पे आपके जाननी ज़रूरी हो जाती है कि ऐसी लैंड, ऐसी प्राइवेट लैंड जो कि आप कह सकते हैं डिवॉइड करी जाती है वेजिटेशन के लिए, वहाँ पे भी आप प्लांटिंग के स्कोप बच सकते हैं अगर ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं तो। अगला पॉइंट है कि काफ़ी सारे यहाँ पे इकोलॉजिकल और इकोनॉमिक नीड की भी ज़रूरत पड़ रही है, इस वजह से यहाँ पे अमेंडमेंट करने की ज़रूरत है। यहाँ पे आप कह सकते हैं काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे चेंज देखने को मिल रहा है हमें इकोलॉजिकल, सोशल और इन्वायरमेंटल रिजीम्स में हमारी कंट्री के अंदर पिछले कुछ सालों से। तो अगर ऐसे ही सर्कमस्टांसेस चलते रहते हैं तो अगर ऐसे डेवलपमेंट देखने को मिलती है हमें तो हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं कंजर्वेट भी कर सकते हैं। तो इसी वजह से ये नेसेसरी हो जाता है कि ऐसे एक्ट पे अमेंडमेंट करा जाए। आगे बताता हूँ मैं कि अगर ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है तो हम लोग India का जो क्लाइमेट टारगेट है उसे अचीव भी कर सकते हैं। ओके, हमारा आप कह सकते हैं यहाँ पे एनडीसी आप कह सकते हैं कंट्रीब्यूशन रहने वाला है, नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन। उसके अंदर यहाँ पे बताया जाता है कि एक्सटेंसिव प्लांटेशन करा जाएगा हर एक तरीके से, जो भी आप कह सकते हैं लैंड अवेलेबल है गवर्नमेंट के पास उस पर। ओके दोस्तों, तो ये सारी ज़रूरतें हैं जिस वजह से हमें यहाँ पे अमेंडमेंट की ज़रूरत पड़ रही है। आगे बताता हूँ मैं कि आखिर इस प्रपोजल के हाईलाइट्स क्या हैं। सबसे पहले यहाँ पे फॉरेस्ट को डिफाइन करा गया है, तो मैं बता दूं कि ऐसी आप कह सकते हैं डिमांड फॉरेस्ट जो कि लिस्ट करे गए थे स्टेट गवर्नमेंट में 1996 तक, वो अब भी आप कह सकते हैं फॉरेस्ट लैंड कहलाए जाएंगे। एक और यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात है कि जो भी लैंड जो है वो एक्वायर करी गई थी रेलवे या फिर रोड मिनिस्ट्री के द्वारा, उन्हें भी कह सकते हैं 1980 से पहले पहले उन्हें भी यहाँ पे आप कह सकते हैं अब किसी तरीके से फॉरेस्ट नहीं माना जाएगा। ओके, काफ़ी सारे यहाँ पे स्ट्रेटेजिक प्रोजेक्ट हैं जो कि कंपलसरी हो जाते हैं हमारी सिक्योरिटी के लिए भी, तो ये पूरे तरीके से नेशनल इंपॉर्टेंस पे रहते हैं, वहाँ पे भी हमें चीज़ देखने को मिलेगी। तो अगर ऐसी चीज़ें आती हैं तो यहाँ पे आप कह सकते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट है वहाँ पे अप्रूवल दे देगी। इसके साथ साथ जो स्टेट है वो भी अलाउ करेगी, जिस तरीके से यहाँ पे डाइवर्जन देखने को मिलते हैं फॉरेस्ट लैंड पे, जिस भी तरीके के आपके स्ट्रेटेजिक और सिक्योरिटी प्रोजेक्ट हैं उनके लिए। Oil and natural gas extraction है, वहाँ पे भी अभी आप कह सकते हैं चीज़ें देखने को मिल रही है, क्योंकि अभी एक नई टेक्नोलॉजी आई है E R D extended reach drilling, जहाँ बताया जाता है कि अगर एक जगह ऑयल है तो हम दूर से भी उसे आप कह सकते हैं एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। तो अगर ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है तो ऐसे फॉरेस्ट जो कि रिच हैं ऐसे रिसोर्सेज में, तो हम फॉरेस्ट के बाहर से भी अब उन्हें ड्रिल करके निकाल सकते हैं। ये एक पूरा Environment फ्रेंडली होने वाला है अगर हम ऐसी टेक्नोलॉजी को यूज़ करते हैं और हम लोग अपने रिसोर्सेज को भी यूज़ कर सकते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पे फॉरेस्ट के अंदर बिल्डिंग के बारे में बताया जा रहा है। अगर ऐसी चीज़ें देखने को मिलती है तो किसी एक इंडिविजुअल को यहाँ पे जो लैंड है उसके खुद के आप कह सकते हैं प्राइवेट फॉरेस्ट के अंदर, उससे आप कह सकते हैं उसे काफ़ी ज़्यादा मदद मिलने वाली है। ये प्रपोजल जो है वो अलाउ करेगा right to construct structure for bonafide purpose, जिसके अंदर आप कह सकते हैं जो भी फॉरेस्ट प्रोटेक्शन मेजर्स हैं उनके लिए, जो भी आपके रेसिडेंशियल यूनिट हैं वो भी एक यहाँ पे एरिया दिया गया है 250 स्क्वायर मीटर के लिए, उस आप कह सकते हैं रिलैक्सेशन पे भी चीज़ें करी जा सकती हैं। एंड लास्ट दोस्तों यहाँ पे India में अभी तक क्या चीज़ें चल रही हैं उसके बारे में, तो अगर India के बारे में बात करें तो India state of forest report 2019 से हम लोग देखें तो India के पास टोटल जो फॉरेस्ट और ट्री कवर एरिया है वो है 24.56, हमारा जो पूरा ज्योग्राफिकल एरिया है हमारी कंट्री का उसका। जो फॉरेस्ट कवर एरिया वाइज है सबसे पहले मध्य प्रदेश आता है, अरुणाचल प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और महाराष्ट्र। यहाँ पे India के अंदर national forest policy of India 1988 है, उसके अंदर यह है कि भारत अचीव करना चाहता है ये गोल कि उसका पूरा जो ज्योग्राफिकल एरिया है हमारी कंट्री का उसमें 33% ऐसा एरिया हो जो कि फॉरेस्ट और ट्री को कवर करता हो। दोस्तों लास्ट में बात करते हैं कि आखिर कौन-कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन दिए गए हैं फॉरेस्ट के लिए। सबसे पहले फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976 है, उसके तहत यहाँ पे forest and protection of wild animal and birds were transferred from state to concurrent list along with education. यहाँ पे बताया जा रहा है कि चेंज कर दिया गया था उन्हें कॉन्करेंट लिस्ट पे, ओके, मतलब पहले वो स्टेट लिस्ट पे थी, स्टेट ध्यान देगा, लेकिन अब स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट दोनों ही इस पे ध्यान देंगे। इसके साथ साथ आर्टिकल 51 ए जी के अंदर जो बताता है कि हर एक आप कह सकते हैं सिटीजन की ये फंडामेंटल ड्यूटी है कि वो प्रोटेक्ट और इम्प्रूव करे हमारे जो भी India में नेचुरल Environment आ रहे हैं, चाहे फॉरेस्ट हो चाहे वाइल्ड लाइफ हो। इसके साथ साथ आर्टिकल 48 ए के अंदर ये भी आता है जो कि directive principle of state policy है, वो मैंडेट करवाता है कि हर एक आप कह सकते हैं स्टेट को यहाँ पे ये उसकी भूमिका है कि वो प्रोटेक्ट करे और इम्प्रूव करे हमारे Environment को और सेफ गार्ड करे फॉरेस्ट को और वाइल्ड लाइफ को हमारी पूरी कंट्री के अंदर। ओके दोस्तों, तो ये थी पूरी वीडियो जहां मैंने अभी आपके साथ डिस्कस करा था जो भी यहाँ पे अमेंडमेंट देखे जा रहे हैं हमारे Forest Conservation Act 1980 के अंदर उसके बारे में। आई होप वीडियो से आपको काफ़ी मदद मिली होगी। अगर आप आगे भी ऐसी वीडियो चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, इस वीडियो को शेयर कीजिए जिससे कि हमें मोटिवेशन मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।